जय हिंद साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर, जम्मू कश्मीर के पुंछ में आतंकवादियों ने ग्रेनेड से सेना के वाहन में लगाई थी आग, हादसे में हमारे पाँच जवान शहीद हो गए। सेना ने बताया कि इस हादसे में पाँच जवान शहीद हो गए हैं और अन्य गंभीर रूप से घायल है। सैनिकों को तुरंत राजौरी के सेना अस्पताल में ले जाया गया और उनका इलाज शुरू किया गया। जम्मू कश्मीर के पुंछ में सेना के वाहन में लगी आग के मामले का बड़ा खुलासा हुआ है। सेना के एक अधिकारी ने बताया कि राजौरी सेक्टर के भीमबेर गली और पुंछ के बीच चल रहे सेना के एक वाहन पर अज्ञात आतंकवादियों ने गोलीबारी की। इस गोलीबारी के दौरान उन्होंने वाहन पर ग्रेनेड से अटैक किया, जिसकी वजह से आग लग गई और इस हादसे में हमारे पाँच जवान शहीद हो गए। आज पाँच परिवारों ने अपना सब कुछ खो दिया। जानकारी के अनुसार यह जवान काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन के लिए तैनात राष्ट्रीय राइफल यूनिट के थे। सेना ने बताया कि हमलावरों की तलाशी की जा रही है और आगे की जांच की जा रही है। वहीं इस मामले को लेकर थल सेना प्रमुख रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को भी जानकारी दी गई है। हमले के समय हो रही थी भारी बारिश। बता दें कि यह हादसा आज दोपहर लगभग तीन बजे हुआ। सेना का यह वाहन राजौरी सेक्टर के भीमबेर गली और पुंछ के बीच था कि आतंकवादियों ने हमला बोल दिया। हमले के समय भारी बारिश हो रही थी और जिसका फायदा उठाते हुए हमलावर भागने में सफल रहे। पहले अनुमान लगाया गया था कि कि इस हमले में किसी आतंकवादी हमले की आशंका नहीं है। आज पांच परिवारों ने अपना सब कुछ खो दिया। सभी पांच जवानों की आत्मा को भगवान शांति प्रदान करे। वहीं घायल जवानों के लिए प्रार्थना कीजिए कि वह जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाए। कभी ठंड में ठिठुर कर देख लेना, कभी तपती धूप में जलकर देख लेना, कैसे होती है मुल्क की हिफाजत, कभी सरहद पर चलकर देख लेना, कभी सरहद पर चलकर देख लेना। भारत माता के पांचों वीर शहीद जवानों को मैं उनकी सेवाओं के लिए शत शत नमन करता हूँ।